हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है audacity 3.0.3 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ऑडेसिटी और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ऑडेसिटी का ऑफिशियली पेज ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या टेलीग्राम पेज पे मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे होम पेज पे ही आपको दिख जाएगा डाउनलोड ऑडेसिटी, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा या नहीं तो आपको क्या करना है, माउस का कर्सर यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर लेके जाना है। तो इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे विंडो दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा और ऑटोमेटिक इस तरह से डाउनलोड का विंडो ओपन हो जाएगा। या तो आपके केस में ऑटोमेटिक डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा या नहीं तो इस तरह से विंडो ओपन होता है। तो आपको क्या करना है, इस EXE को आप जहां पे भी सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट करके वो यहाँ पे आप सेव पे क्लिक कर दीजिएगा। सेव पे क्लिक करते हैं वो EXE download हो जाएगा। यदि ऑटोमेटिक डाउनलोड नहीं होता है तो आपको क्या करना है, मैनुअल यहाँ से आपको 64 बिट EXE download कर लेना है, यहाँ से आपको 32 बिट का EXE download कर लेना है। यदि आपको चेक करना नहीं आता है तो चलिए मैं आगे वो भी बता देता हूँ इसको कैसे चेक करते हैं। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो इसको टिक मार्क कर दीजिएगा। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक करके बाहर आ जाना है। अब आपको मैं बता देता हूँ आपके विंडो 64 बिट है या 32 बिट है उसको कैसे चेक करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे this PC दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको अबाउट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक कर लेना है सिस्टम टाइप के आगे क्या लिखा हुआ है। यदि यहाँ पे आपके केस में 32 बिट लिखा होगा तो आपको 32 बिट का EXE download करके इंस्टॉल करना है। यदि आपके केस में यहाँ पे 64 बिट लिखा होगा तो आपको 64 बिट का EXE download करके इंस्टॉल करना है। वैसे आप 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 32 बिट या 64 बिट दोनों में से कोई सा भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 64 बिट का ही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना चाहिए। तो इसके हिसाब से आप यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। चलिए अभी हम इसको यहाँ से क्लोज करते हैं। अब हम आपको बताते हैं इसको कैसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप EXE के ऊपर आप डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप EXE के ऊपर आप राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। आप अपने हिसाब से यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यदि आप डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन चाहते हैं तो इसको टिक मार्क रहने दीजिएगा। यदि आपको डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन नहीं चाहिए तो इसको आप अनटिक भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप इसको टिक मार्क रहने देना चाहते हैं तो आप रख भी सकते हैं, या नहीं तो आप इसको हटा भी सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यदि आप इसको टिक मार्क रखेंगे तो यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करते हैं ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। नहीं टिक मार्क रखेंगे तो फिनिश पे क्लिक करने के बाद ये ओपन नहीं होगा। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से टिक अनटिक कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यदि आप इस EXE को सेव करके रखना चाहते हैं तो किसी और में आप सेव करके रख लीजिएगा, या नहीं तो आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो इसको आप डिलीट भी कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे जो इंस्टॉल किया प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर को ओपन करके चेक कर लेना है। इस सॉफ्टवेयर को ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप पे जो शॉर्टकट आइकन है या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद यहाँ पे आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप इस ऐप का अपडेट का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो यहाँ से आप ओके कर सकते हैं। यदि आपको नोटिफिकेशन नहीं चाहिए तो इसको आप डिसेबल भी कर सकते हैं। अब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको फर्स्ट स्क्रीन ही दिख जाएगा audacity 3.0.3, यही आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं ये सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है विदाउट कोई एरर। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। बाकी आपको इसको रिकॉर्डिंग करके भी दिखा देता हूँ। रिकॉर्डिंग करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुका है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.